मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। ऐसे त ए बखत उत्सव के होथे, ठिया ठिया म मेला भराथे, धार्मिक पूजा पाठ होथे। कोरोना के संकट काल म मनखे मन म उमंग त हे, उछाह घलो हे, फिर हम जम्मो मन के मन ल छू जाए ऐसे अनुशासन घलो हे। बहुतक रूप म देखे जाए त नागरिक मन म जिम्मेदारी के चेत घलो हे। मनखे मन अपन ध्यान रखत, दूसर के ध्यान रखत अपन रोजमर्रा के काम घलो करत हें। देश म होवत हर आयोजन म जिन रकम के संयम और सादगी ए पइत देखे जात हे, वो अभूतपूर्व हे। गणेशोत्सव घलो कहूं ऑनलाइन मनाए जाथे त ज्यादातर ठिया म ए पइत इको फ्रेंडली गणेश जी के प्रतिमा स्थापित करे गे हे। संगवारी हो, हम बहुत बारीकी ले अगर देखन त एक बात खचित हमर ध्यान म आही, हमर परब और पर्यावरण, ये दोनों के बीच एक बहुत गहिर नता रहे हे। जिहां एक कोती हमर परब मन म पर्यावरण और प्रकृति के संग सहजीवन के संदेशा लुकाए होथे, त दूसर कोती कईयों परब प्रकृति के रक्षा खातिर मनाए जाथे। जैसे बिहार के पश्चिमी चंपारण म कई सदी ले थारू आदिवासी समाज के मनखे मन साठ घंटा के लॉकडाउन या उनखरे आखर म कहे जाए त साठ घंटा के बरना के पालन करथे। प्रकृति के रक्षा खातिर बरना ला थारू समाज अपन परंपरा के हिस्सा बना ले हे और कईयों सदी ले बनाए हैं। ए दौरान न कोनो गांव म आथे, न कोनो अपन घर ले बाहिर निकलथे और लोगन मानथे कि अगर वो मन बाहिर निकलही या कोनो बाहिर ले आही त उनखर आए जाए ले लोगन के रोजमर्रा के गतिविधि ले नवा पेड़ पौधा ला नुकसान हो सकत हे। बरना के शुरुआत म भव्य रकम ले हमर आदिवासी भाई बहिनी पूजा पाठ करथें और ओखर समापन म आदिवासी परंपरा के गीत संगीत नृत्य के कार्यक्रम घलो जम के होथे। संगवारी हो, ये दिन ओणम के परब घलो धूमधाम ले मनाए जाथे। ये परब चिंगम महीना म आथे। ये मौका म लोगन कुछ नवा बिसाथें, अपन घर ल सजाथें, पुक्कलम बनाथें, ओनम सादिया के आनंद लेथें, रकम रकम के खेल और प्रतियोगिता घलो होथे। ओणम के धूम त आज दूर दूर विदेश तक पहुंच गए है। अमेरिका हो, यूरोप हो या खाड़ी देश हो, ओणम के उछाह आप मन ल हर जगह मिल जाही। ओणम एक अंतर्राष्ट्रीय तिहार बनत जाथे। संगवारी हो, ओणम हमर कृषि ले जुड़े परब हे। ये हमर ग्रामीण अर्थव्यवस्था खातिर घलो एक नवा शुरुआत के बखत होथे। किसान मन के शक्ति ले हमर जिनगी, हमर समाज चलथे। हमर परब किसानी के परिश्रम ले रंग बिरंगा बनथे। हमर अन्नदाता ल, किसान के जीवनदायिनी शक्ति ल वेद मन म घलो बहुत गौरवपूर्ण ढंग ले नमन करे गे हे। ऋग्वेद म मंत्र हे, अन्नानाम पतये नमः, क्षेत्राणाम पतये नमः। माने अन्नदाता ला नमन हे, किसान मन ले नमन हे। हमर किसान मन कोरोना के ये कठिन परिस्थिति म घलो अपन ताकत ला सिद्ध करे हें। हमर देश म ये पइत खरीफ के फसल के बोआई पाछू बछर के तुलना सात प्रतिशत ज्यादा होए हे। धान के रोपाई ये पइत लगभग दस प्रतिशत, दाल लगभग पांच प्रतिशत, मोटा अनाज लगभग तीन प्रतिशत, तिलहन लगभग तेरह प्रतिशत, कपास लगभग तीन प्रतिशत ज्यादा बोए गे हे। मैं एखर खातिर देश के किसान मन ल बधाई देवत हौं, उनखर परिश्रम ल नमन करत हौं। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कोरोना के ये कालखंड म देश कइयों मोर्चा म एक सगरा लड़त हे। फिर एखर साथे साथ कइयों बार मन में ये सवाल घलो आवत रहिस कि अतका लंबा बखत तक घर म रहे के कारण मोर नान्हे बाल मित्र मन के बखत कइसे पहावत होही। अउ एखरे चलत मैं गांधीनगर के बाल विश्वविद्यालय, जेन दुनिया म एक अलग रकम के प्रयोग हे, भारत सरकार के महिला अउ बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, सूक्ष्म, लघु अउ मध्यम उद्योग मंत्रालय, ये जम्मो के संग मिलके हम लइका मन खातिर का कर सकत हन, एखर ऊपर मंथन करेन, चिंतन करेन। मोर खातिर ये बहुत सुखद रहिस, लाभकारी रहिस। काहे कि एक रकम ले ये मोर बर घलो कुछ नवा जाने के, नवा सीखे के मौका बन गईस। संगवारी हो, हमर चिंतन के विषय रहिस खिलौना अउ विशेषकर भारतीय खिलौना। हमन ये बात ऊपर मंथन करेन कि भारत के लइका मन ला नवा नवा खिलौना कइसे मिल सकत हे, भारत खिलौना उत्पादन के बड़े केंद्र कइसे बनय। वैसे मैं मन की बात सुनत लइका मन के दाई ददा मन ले क्षमा मांगत हौं, काहे कि हो सकत हे उन मन ला अब मन की बात सुने के बाद खिलौना के नवा नवा मांग सुने के शायद एक नवा काम आघू आही। संगवारी हो, खिलौना जिहां गतिविधि बढ़ाए वाला होथे, त खिलौना हमर आकांक्षा ला घलो उड़ान देथे। खिलौना ले खाली मन नइ बहलय, खिलौना मन बनाथे घलो अउ लक्ष्य घलो गढ़थे। मैं कहूं पढ़ेंव कि खिलौना के संबंध म गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर मन कहे रहिन कि सबले अच्छा खिलौना वो होथे जेन अपूर्ण होथे। अइसे खिलौना जेन अधूरा होथे अउ लइका मन खेल खेल में ओला पूरा करें। गुरुदेव टैगोर मन कहे रहिन कि जब वो मन छोटे रहिन त खुद के कल्पना ले घर म उपलब्ध जिनिस ले अपन संगवारी मन के संग अपन खिलौना अउ खेल बनावत रहिन। फिर एक दिन नानपन के वो मौज मस्ती भरे पल म सियान मन के दखल हो गईस। होइस ये कि उनखर एक संगवारी एक बड़का अउ सुंदर विदेशी खिलौना लेके आइस। खिलौना ला लेके इतरावत अब जम्मो संगवारी मन के ध्यान खेल ले ज्यादा खिलौना ऊपर चल देइस। हर कोनो के आकर्षण के केंद्र खेल नहीं रह गे, खिलौना बन गईस। जेन लइका कल तक सबके संग खेलत रहिस, जम्मो के संग रहत रहिस, घुले मिले रहिस, खेल म बूड़ जात रहिस, वो ह अब दुरिहा रहे लगिस। एक रकम ले बाकी लइका मन ले भेद के भाव ओखर मन म बैठ गईस। महंगा खिलौना म बनाए खातिर घलो कुछु नहीं रहिस, सीखे बर घलो कुछु नहीं रहिस। माने कि एक आकर्षक खिलौना ह एक उत्कृष्ट लइका ला कहूं दबा देइस, लुका देइस, मुरझा देइस। ये खिलौना ह धन के, संपत्ति के, चिटिक बड़प्पन के प्रदर्शन करिस, फिर वो लइका के सृजनात्मक भाव ल बढ़े अउ संवरे ले रोक देइस। खिलौना तो आ गइस, फिर खेल खत्म होगे अउ लइका मन के खिलना घलो गंवा गे। इही पाए के गुरुदेव कहिथें कि खिलौना ऐसे होना चाहिए जेन लइका के बचपना ला बाहिर लाए, ओखर रचनात्मकता ला आघू लाए। लइका मन के जिंदगी के आने आने पहलू ऊपर खिलौना के जेन प्रभाव हे, एखर ऊपर राष्ट्रीय शिक्षा नीति म घलो बहुत ध्यान दे गे हे। खेल खेल म सीखना, खिलौना बनाना सीखना, खिलौना जिहां बनथे उहां के प्रवास करना, ये जम्मो ला पाठ्यक्रम के हिस्सा बनाए गे हे। संगवारी हो, हमर देश म स्थानीय खिलौना के बहुत समृद्ध परंपरा रहे हे। कई प्रतिभाशाली और कुशल कारगिर हैं जेन मन अच्छा खिलौना बनाए म महारत रखथें। भारत के कुछ क्षेत्र खिलौना समूह माने खिलौना के केंद्र के रूप म घलो विकसित होवत हैं।
जइसे कर्नाटक के रामनगरम म चन्नापटना, आंध्र प्रदेश के कृष्णा म कोंडापल्ली, तमिलनाडु म तंजौर, असम म धुबरी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी। कइयों ऐसे स्थान हैं, कइयों नाम गिना सकत हन। आप मन ल ये जान के आश्चर्य होही कि विश्व खिलौना उद्योग सात लाख करोड़ रुपया ले घलो ज्यादा के हे। सात लाख करोड़ रुपया के अतका बड़े कारोबार, फिर भारत के बांटा एमे बहुते कम है। अब आप मन सोचो कि जिन राष्ट्र के पास अतका विरासत हो, परंपरा हो, विविधता हो, युवा आबादी हो, का खिलौना के बाजार में ओखर हिस्सेदारी अतका कम होना हमन ला अच्छा लगही का? जी नहीं। ये सुने के बाद आप मन ला घलो अच्छा नहीं लगही। देखो संगवारी हो, खिलौना उद्योग बहुत व्यापक है। गृह उद्योग हो, छोटे और लघु उद्योग हो, एमएसएमई हो, एखर संगे संग बड़े उद्योग और निजी उद्यमी घलो एखर घेरा म आथें। एला आघू बढ़ाए खातिर देश ला मिल के मेहनत करेला पड़ही। अब जैसे आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के श्रीमान सी वी राजू हवंय, उनखर गांव के एती कुप्पका खिलौना एक बखत म बहुत प्रचलित रहिस। एखर खासियत ए रहिस कि ये खिलौना लकड़ी ले बनत रहिस और दूसरा बात ये कि ये खिलौना म आप मन ल कहूं कोनो कोण नहीं मिलत रहिस। ये खिलौना हर कोती ले गोल रहिस। यही पाए के लइका मन ला चोट लगे के घलो संभावना नहीं रहिस। सीवी राजू मन एती कोपका खिलौना खातिर अब अपन गांव के कारीगर मन संग मिलके एक रकम के नवा अभियान चालू कर दे हैं। उच्च गुणवत्ता के एती कोपका खिलौना बना के सीवी राजू स्थानीय खिलौना के गंवाए गरिमा ला वापिस ला देन। खिलौना के संग हम दू चीज कर सकत हन। अपन गौरवशाली अतीत ला अपन जिंदगी में फेर उतार सकत हन और अपन स्वर्णिम भविष्य ला घलो संवार सकत हन। मैं अपन स्टार्टअप के संगवारी हमर नवा उद्यमी मन ले कहत हौं, टीम अप फॉर टॉयज, आवव मिल के खिलौना बनावन। अब जम्मो मन बर लोकल खिलौना खातिर वोकल होए के बखत हे। आवव हम अपन युवा मन बर कुछ नवा रकम के बने गुणवत्ता वाला खिलौना बनावन। खिलौना वो है जेखर उपस्थिति म नानपन खिलय, खिलखिलाए घलो। हम ऐसे खिलौना बनावन जिन पर्यावरण के घलो अनुकूल हो।
संगवारी हो, इही रकम अब कंप्यूटर अउ स्मार्टफोन के ये जमाना म कंप्यूटर गेम के घलो बहुत प्रचलन हे। ये गेम्स लइका मन खेलथें, बड़े मन घलो खेलथें। फेर एमे जतका गेम्स होथे, ओखर थीम घलो ज्यादातर बाहर के होथे। हमर देश म जतका अवधारणा हे, ओतके संकल्पना हे। बहुत समृद्ध हमर इतिहास रहे हे। का हम ओखर ऊपर गेम्स बना सकत हन? मैं देश के युवा प्रतिभा ले कहिथंव, आप मन भारत म घलो गेम्स बनावव अउ भारत के घलो गेम्स बनावव। कहे भी जाथे, लेट द गेम्स बिगिन। तो चलो खेल शुरू करन। संगवारी हो, आत्मनिर्भर भारत के अभियान म वर्चुअल गेम्स हो, खिलौना के सेक्टर हो, जम्मो मन ला बहुत महत्तम के भूमिका निभाना हे अउ ये मौका घलो हे। जब आज ले सौ बछर पाछू असहयोग आंदोलन चालू होइस, त गांधी जी मन लिखे रहिन कि असहयोग आंदोलन देशवासी मन म आत्मसम्मान अउ अपन शक्ति के बोध कराए के एक प्रयास हे। आज जब हम देश ल आत्मनिर्भर बनाए के प्रयास करत हन, त हमन ल पूरा आत्मविश्वास के संग आगू बढ़ना हे। हर क्षेत्र म देश ल आत्मनिर्भर बनाना हे। असहयोग आंदोलन के रूप म जेन बीजा बोए गे रहिस, ओला अब आत्मनिर्भर भारत के वट वृक्ष म बदलना हम सबके दायित्व हे। मोर मयारूक देश के रहवैया हो, भारतीय मन के नवोन्मेष अउ समाधान दे के क्षमता के लोहा हर कोनो मानथे। अउ जब समर्पण भाव हो, संवेदना हो, त ये शक्ति असीम बन जाथे। ए महीना के शुरुआत म देश के युवा मन के आघू एक ऐप इनोवेशन चुनौती रखे गईस। ये आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चुनौती म हमर युवा मन बढ़ चढ़ के हिस्सा लेन। करीबन सात हजार प्रविष्टि आइस। ओमे घलो करीब करीब दो तिहाई ऐप दूसर और तीसरा स्तर के शहर के युवा मन बनाए हैं। ये आत्मनिर्भर भारत खातिर, देश के भविष्य खातिर बहुते शुभ संकेत हवय। आत्मनिर्भर ऐप इनोवेशन चुनौती के परिणाम देख के आप मन खचित प्रभावित होहू। बहुत जांच परख के बाद अलग अलग श्रेणी म लगभग दो दर्जन ऐप मन ला पुरस्कार घलो दिए गे हे।
आप मन खचित ये ऐप मन के बारे म जानव अउ उनखर ले जुड़व। हो सकत हे आप घलो ऐसे कुछु बनाए खातिर प्रेरित हो जाओ। एमे ले एक ऐप हे कुटुकी, लइका मन ला सिखोए के ऐप। ये नान्हे लइका मन बर ऐसे इंटरेक्टिव ऐप हे जेमे गाना अउ कहनी के माध्यम ले बाते बात म लइका गणित, विज्ञान म बहुत कुछ सीख सकत हे। एमे गतिविधि घलो हे, खेल घलो हे। इही रकम ले एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म के ऐप घलो हे। एखर नाव हे कू। एमे हम अपन मातृभाषा म पाठ, वीडियो अउ ऑडियो के माध्यम ले अपन बात रख सकत हन, संवाद कर सकत हन। इही रकम ले चिनगारी ऐप घलो युवा मन के बीच प्रसिद्ध होवत हे। एक ऐप हे आस्क सरकार। एमे चैट बोट के माध्यम ले आप संवाद कर सकत हव अउ कोनो भी सरकारी योजना के सही जानकारी घलो प्राप्त कर सकत हव। वो घलो पाठ, ऑडियो और वीडियो तीनों रकम ले। ये आपके बड़ा मदद कर सकत हे। एक अउ ऐप है स्टेप सेट गो। ये फिटनेस ऐप है। आप कतका चलेओ, कतका कैलोरी जलायो, ये जम्मो हिसाब ये ऐप रखथे अउ आप मन ला फिट रहे खातिर प्रोत्साहित घलो करथे। मैं ये कुछे उदाहरण दे हवं। कई ठन अउ ऐप घलो ये चुनौती ला जीते हैं। कई बिजनेस ऐप हैं, गेम्स के ऐप हैं, जैसे is equal to, books and expense, Zoho work place, FTC talent. आप मन इनखर बारे में इंटरनेट ऊपर खोजव, आप मन ला बहुत जानकारी मिलही। आपो मन आघू आवव, कुछु नवाचार करव और कुछु लागू करव। आपके प्रयास आज के छोटे छोटे स्टार्टअप काली बड़े बड़े कंपनी में बदलही और दुनिया में भारत के चिन्हारी बनही। और आप ये झन भूलव कि आज दुनिया में जेन बड़े बड़े कंपनी दिखत हे ना, ये मन घलो कभू स्टार्टअप रहिन। मयारुक देश के रहवैया हो, हमर यहाँ लइका, हमर विद्यार्थी अपन पूरा क्षमता दिखा पावें, अपन सामर्थ्य दिखा पावें, एमे बहुत बड़े भूमिका पोषण के घलो होथे। जम्मो देश म सितंबर महीना ला पोषण मास के रूप म मनाए जाही। राष्ट्र और पोषण के बहुत गहरा संबंध होथे।
हमर यहाँ एक कहावत हे, यथा अन्नम तथा मन्नम, माने जइसे अन्न होथे वइसने हमर मानसिक अउ बौद्धिक विकास घलो होथे। विशेषज्ञ मन कहिथें कि शिशु ला गर्भ म अउ नानपन म जतका अच्छा पोषण मिलथे, ओतके अच्छा ओखर मानसिक विकास होथे अउ वो स्वस्थ रहिथे। लइका मन के पोषण खातिर ओतके जरूरी हे कि दाई ल घलो पूरा पोषण मिलय अउ पोषण के मतलब खाली अतकेच नहीं होवय कि आप मन का खावत हव, कतका खावत हव, कतका बेर खावत हव। एखर मतलब हे आपके शरीर ल कतका जरूरी पोषक तत्व मिलत हे। आप मन ल आयरन, कैल्शियम मिलत हे कि नहीं, सोडियम मिलत हे कि नहीं, विटामिन मिलथे कि नहीं, ये जम्मो पोषण के बहुत महत्वपूर्ण पक्ष हवय। पोषण के ये आंदोलन म लोगन के भागीदारी घलो बहुत जरूरी हे। जन भागीदारी एला सफल बनाथे। पाछू कुछ बछर म ए दिशा म देश म बहुत प्रयास किए गे हे। खासकर हमर गांव म एला जन भागीदारी ले जन आंदोलन बनाए जावत हे। पोषण सप्ताह हो, पोषण मास हो, एखर माध्यम ले ज्यादा ले ज्यादा जागरूकता पैदा करे जावत हे। स्कूल मन ला जोड़े गे हे। लइका मन खातिर प्रतियोगिता हो, उनमा जागरूकता बढ़ाए, एखर बर घलो सरियक प्रयास चलत हे। जैसे कक्षा म एक कक्षा मॉनिटर होथे, इही रकम पोषण मॉनिटर घलो होवय। रिपोर्ट कार्ड जैसे पोषण कार्ड घलो बनय, इही रकम के शुरुआत करे जावत हे। पोषण मास के दौरान माई जीओवी पोर्टल म एक फूड एंड न्यूट्रिशन क्विज घलो आयोजित करे जाही अउ संगे संग एक मीम प्रतियोगिता घलो होही। आप मन खुद भाग लेवव अउ दूसर मन ला घलो प्रोत्साहित करव। संगवारी हो, अगर आप मन ल गुजरात म सरदार वल्लभ भाई पटेल के स्टेचू ऑफ यूनिटी जाए के मौका मिले होही अउ कोविड के बाद जब वो खुलही अउ आप मन ला जाए के मौका मिलही, त उहाँ एक विशिष्ट प्रकार के पोषण पार्क बनाए गे हे। खेले खेल म पोषण के शिक्षा आनंद प्रमोद के संग उहाँ खचित देख सकत हव। संगवारी हो, भारत एक विशाल देश हे। खान पान म ढेरन विविधता हे। हमर देश म छह आने आने ऋतु होथे। आने आने क्षेत्र म उहाँ के मौसम के हिसाब ले आने आने जिनिस पैदा होथे।
इही पाय के ये बहुत महत्वपूर्ण हे कि हर क्षेत्र के मौसम, उहाँ के स्थानीय भोजन अउ उहाँ पैदा होवइया अन्न, फल, सब्जी के अनुसार एक पोषक उच्च पोषणकारी आहार योजना बनय। अब जइसे मोटा अनाज रागी हे, ज्वार हे, ये बहुत उपयोगी पोषक आहार हे। एक भारतीय कृषि कोष तैयार किए जावत हे। एमे हर जिला म का का फसल होथे, ओखर पोषण क्षमता कतेक हे, ओखर पूरा जानकारी होही। ये आप जम्मो मन बर बहुत बड़े काम के कोष हो सकत हे। आवव, पोषण मास म पौष्टिक खाना अउ स्वस्थ रहे खातिर हम जम्मो मन ल प्रेरित करन। मयारुक देश के रहवैया हो, पाछू दिन जब हम स्वतंत्रता दिवस मनावत रहेन, तब एक रोचक खबर ऊपर मोर ध्यान गइस। एक खबर हे हमर सुरक्षा बल के दू जबरा मनखे मन के, एक हे सोफी और दूसरा विदा। सोफी और विदा भारतीय सेना के स्वान हैं और इनला सेना प्रमुख कमेंडेशन कार्ड ले सम्मानित करे गे हे। सोफी और विदा ला ये सम्मान ये खातिर मिलिस काहे कि वो मन अपन देश के रक्षा करत अपन कर्तव्य बने रकम ले निभाए हैं। हमर सेना मा, हमर सुरक्षा बल के पास ऐसे कतकोन बहादुर स्वान हैं जेन मन देश खातिर जीथे और देश के खातिर अपन बलिदान घलो देथे। कतको बम धमाका ला, कतको आतंकी षड्यंत्र ला रोके मा ऐसे स्वान मन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाए हैं। कुछ समय पाछू मोला देश के सुरक्षा मा स्वान मन के भूमिका के बारे मा बहुत विस्तार ले जाने ला मिलिस। कईयों किस्सा घलो सुनेव। एक स्वान बलराम 2006 मा अमरनाथ यात्रा के रद्दा मा बड़े मात्रा मा गोला बारूद खोज निकालिस। 2002 मा स्वान भावना आईईडी खोजे रहिन। आईईडी निकालत बखत आतंकवादी मन विस्फोट कर देन और स्वान शहीद हो गइन। दू तीन बच्छर पहली छत्तीसगढ़ के बीजापुर में सीआरपीएफ के स्नीफर डॉग क्रैकर घलो आईईडी ब्लास्ट में शहीद होए रहिन। कुछ दिन पाछू आप मन शायद टीवी में एक बड़े भावुक करैया दृश्य देखे होहू, जेमे बीड पुलिस अपन साथी स्वान रॉकी ल पूरा सम्मान के संग अंतिम विदाई देवत रहिन। रॉकी ह 300 ले ज्यादा केस सुलझाए म पुलिस के मदद करे रहिस।
श्वान मन के आपदा प्रबंधन अउ मुक्ति अभियान म घलो बहुत बड़का भूमिका होथे। भारत म तो national disaster response force NDRF ह अइसे दर्जनों श्वान मन ल विशेष प्रशिक्षण दे हे। कहूं भूकंप आए म, इमारत गिरे म, मलबा म दबे जीवित मनखे मन ल खोज निकाले म ये श्वान बड़ विशेषज्ञ होथे। संगवारी हो, मोला ये घलो बताए गे हे कि भारतीय नस्ल के श्वान मन घलो बहुत अच्छा होथे, बहुत सक्षम होथे। भारतीय नस्ल म मुधोल हाउंड हे, हिमाचली हाउंड हे, ये बहुते अच्छा नस्ल हे। राजा पलायम, कन्नी, चिप्पी पराई अउ कोम्बाई घलो बहुते अच्छा भारतीय नस्ल हे। एला पोसे के खर्चा बहुत कम आथे अउ ये मन भारतीय माहौल म ढले घलो होथे। अब हमर सुरक्षा एजेंसी मन घलो ये भारतीय नस्ल के श्वान ल अपन सुरक्षा दस्ता म सम्मिलित करत हवंय। पाछू कुछ बखत म सेना, सीआईएसएफ, एनएसजी ह मुधोल हाउंड श्वान मन ल प्रशिक्षित करके श्वान दस्ता म सम्मिलित करे हे। सीआरपीएफ ह कोम्बाई श्वान मन ल सम्मिलित करे हे। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद घलो भारतीय नस्ल के श्वान ऊपर शोध करत हे। उद्देश्य यही हवय कि भारतीय नस्ल ल अउ अच्छा बनाए जा सकय अउ उपयोगी बनाए जा सकय। आप मन इंटरनेट म इनखर नाव खोजव, इनखर बारे म जानव, आप इनखर सुंदरता, इनखर गुण देख के हैरान हो जाहू। अवइया पारी जब आप मन श्वान पाले के सोचव, आप मन खचित इही मन ले कोनो भारतीय नस्ल के श्वान ल घर लावव। आत्मनिर्भर भारत जब जन मन के मंतर बनत हवय, त कोनो भी क्षेत्र एमे पाछू कइसे छूट सकत हे। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कुछ दिन बाद पांच सितंबर के हम शिक्षक दिवस मनाबो। हम जम्मो मन जब जिंदगी के सफलता ला, अपन जिंदगी के यात्रा ला देखथन, त हमन ला अपन कोनो न कोनो शिक्षक के सुरता खचित आथे। तेजी ले बदलत समय अउ कोरोना के संकट काल म हमर शिक्षक मन के आघू घलो समय के बदलाव एक चुनौती कस लगत हे। मोला खुशी हे कि हमर शिक्षक मन ये चुनौती ल न खाली स्वीकार करे हें, भलुक ओला अवसर म घलो बदल दे हें। पढ़ई म तकनीक के ज्यादा ले ज्यादा उपयोग कइसे होवय, नवा रकम ल कइसे अपनावन, छात्र मन के सहायता कइसे करन, ये हमर शिक्षक मन सहजता ले अपनाए हें अउ अपन छात्र मन ल घलो सिखोए हें।
आज देश म हर जगह कुछु न कुछु नवसृजन होवत हे। शिक्षक अउ छात्र मिलके कुछु नवा करत हें। मोला भरोसा हे, जेन रकम देश के राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम ले एक बड़ा बदलाव होवइया हे, हमर शिक्षक ओखरो लाभ छात्र मन तक पहुंचाए म महत्वपूर्ण भूमिका निभाही। संगवारी हो, अउ विशेषकर मोर शिक्षक संगवारी, बछर 2022 म हमर देश स्वतंत्रता के 75 बछर के परब मनाही। स्वतंत्रता के पहिली अनेक बछर तक हमर देश म स्वतंत्रता के लड़ई ओखर एक लंबा इतिहास रहे हे। ये दौरान देश के कोनो कोना अइसे नइ रहिस, जिहां स्वतंत्रता के मतवाला मन अपन प्राण न्यौछावर नइ करे होवंय, अपन सब कुछ त्याग नइ दिए हों। ये बहुत आवश्यक हवय कि हमर आज के पीढ़ी, हमर विद्यार्थी स्वतंत्रता के लड़ई, हमर देश के नायक मन ले परिचित रहय, ओला ओतकेच महसूस करय। अपन जिला ले, अपन क्षेत्र म स्वतंत्रता के आंदोलन के समय का होइस, कइसे होइस, कोन शहीद होइस, कोन कतका बखत तक देश खातिर जेल म रहिस, ये जम्मो बात हमर विद्यार्थी मन जानही त उनखर व्यक्तित्व म घलो एखर प्रभाव दिखही। एखर बर बहुत काम करे जा सकत हे, जेमे हमर शिक्षक मन के बड़ दायित्व हे। जइसे आप मन जेन जिला में हवव, उहां शताब्दी तक जेन स्वतंत्रता के लड़ई चलिस, वो स्वतंत्रता के लड़ई म उहां कोनो घटना घटे रहिस का? एला लेके विद्यार्थी मन ले शोध कराए जा सकत हे, जेला स्कूल के हस्तलिखित अंक के रूप म तियार करे जा सकत हे। आपके शहर म स्वतंत्रता आंदोलन ले जुड़े कोई ठिया होय तो छात्र छात्रा मन ल उहां ले जा सकत हव। कोनो स्कूल के विद्यार्थी ठान सकत हें कि वो मन आजादी के 75 बछर म अपन क्षेत्र के आजादी के 75 नायक मन ऊपर कविता लिखही, नाट्य कथा लिखही। आप मन के प्रयास देश के हजारों लाखों अनजाना महापुरुष मन ल आघू म लाही, जेन मन देश के खातिर जीन, जेन मन देश खातिर खप गेइन, जिनखर नांव बखत के संग बिसर गेइस। अइसे महान व्यक्तित्व मन ल अगर हम आघू म लाबो, स्वतंत्रता के 75 बछर म उन मन ल सुरता करबो, त उन मन बर सच्चा श्रद्धांजलि होही। अउ जब 5 सितंबर के शिक्षक दिवस मनावत हन, तब मैं मोर शिक्षक संगवारी मन ले खचित आग्रह करहूं कि वो मन एखर खातिर माहौल बनावंय, जम्मो ल जोड़ें अउ जम्मो मन मिलके जुट जाएं। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, देश आज जेन विकास यात्रा म चलत हे, ओखर सफलता सुखद तभे होही, जब हर एक देशवासी एमे जुड़ही। ये यात्रा के यात्री हो, ए पथ के पथिक हो, ए पाय के ये जरूरी हे कि हर एक देशवासी स्वस्थ रहे, सुखी रहे अउ हम मिलके कोरोना ला पूरा रकम ले हरावन। कोरोना तभे हारही जब आप मन सुरक्षित होहू, जब आप मन दू गज के दूरी, मास्क जरूरी, ये संकल्प ला पूरा रकम ले पालन करहू। आप जम्मो मन स्वस्थ रहव, सुखी रहव, इही शुभकामना के संग अवइया मन की बात म फेर मिलबो। बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।